रेस्टूरेन को जागिर यम बराल रम संगित छेत्रमा लगबख योटे समय मा आयका थियू बादल को गुम्टुले इलाम बजार छोबिदा भन्ने उनको गित शंगई मेरो लुकी लुकी आखाती में नज़दवते शरी बन्ने गित अनि राजे स्पायल रायको चाई फईलियो माया दुबोशरी अत्यनता लोग प्रिये थियू यम संग मेरो पहिलो भेट रेडियो नेपाल को क्यांटिन मा भायको थियू पहिलो टीशर्ट अनि निलो जिन्स पाइट मा यम खुब खुले का थिये बिच बिच मां हामरो भेट पाई रहन थियो मेरो उनि संग ठुलो आत्मेता छो घट्टे कुलो को घर मा भर्खर बसाई सर्दा को समयमा है मिलाई आर्थिक संकट परेको थियो इंजिनेरिंग पड़ायको खर्च ठुलो थियो भने घर बनावदा लिये को रिन लिये गर्दा मा बिहान बचा अरलाई ट्यूशन पड़ाऊं थिये हिसाब र अंग्रेजीमा मा राम्र थिये तर हाथिको मुखमा जीरा भने जैं मेरो उमेर अनुसार को आवसेक्ता पूर्ति गर्न त्यों काफि थिये पड़ाई सक्येको थिये न तर रेस्टूरेंट मा गिद गायर पैसा कमायका कुराहरू मैले थुप्रई पटक सुनेको भने थि आनन्दकार की रामक्रिष्ण धकाल अनि सपना परियार त्यों समय मा रेस्टूरेंट काउने करत थि बिहान ट्यूशन अनि दिउसो कलेज भायको ले बेलुकी को खाली समय मा रेस्टूरेंट मा काम गरन पाए राम्रों हुन्थियो बन्ने लायको थियो ते दिखेर रेस्टूरेंट मा गजल अनि हिंदी गितको खूब माग थियो बिनायक वाईबा गितार मा अनि रेडियो नेपाल का बाध्य बाधक मनिराज दाई तबला मा रो मग गायन मा रहेर योटा समय बनाईयो नियूरोट को पीपल बोट नजी गए रहेको योटा रेस्टूरेंट मा गजल गाउने सम्मव को खाचो थियो त्याहां हमी परिक्षन को लागी कईयो बिनायक को कमजोर प्रस्तुति अनि मेरो स्वर गजल मा फिट न भायकोले हामिलाई लिए न रेस्टूरेंट मा पप गित र अंग्रेजी गित मात्र सुन्न चाहने ग्राहा करू अत्यांत कम थिये यम बराल कुपंडवल को एक रेस्टूरेंट मा गजल गाउन थे भने रामकिष्ण धकाल तीन कुने को आफने रेस्टूरेंट मा गित गाउन थे तर एक दिन टेली विजन को रेकरडिंग स्टुडियो मा गित गाउने सिल्शिला मा यमले नया समोह बनाउना लागे को कुरा बताए। गितार बजाउने अनि पप को स्वाध पस्कने जिम्मा दियी मलाई उनले आफनो समोह मा राखे। रेस्टुरेंट थियो गौशला चोको अपसरा। मिलन मोक्तान को मध्यस्थता मा अपसरा होटेल राय यमबराल बिच सम्झोता भाय को थियो। मा सिक रू अच्ची सय मैले पाउने सर्थ मा काम सुरुभायो। किरर्ण कडेल कीबोड मा दार्जिलिंग तिरको एक जाना राय तबलामा अनी महिला स्वर्पनी दार्जिलिंग पठी कई थियो। आधुनिक र गजल गायन मा यमबराल थियो भने। मा चाहिं पप गायन र गितार मा थियो। रेस्टूरेन दोईजानको सम्युक्त लगानी मा गुलेको थियो। एक जाना बुबाको उमेरका थिये बने औरको चाहिं सायद 30-35 का हुनु पर्चल। दुबई अत्यलत स्वोजा अनी दयालू थियो। यम्बराल रवा फिलो पाराले बिविनम्मा घरू राखत थे। विचरा साव हरू। उनका आबसेक्ता हरू। ग्यानी बालक जाईं खुरू-खुरू पुरा गर्द थे। ओवर शियर पर्धे गरेको हुनाले मलाई सावर साती हरू। अली आदरका द्रिष्टी ले हरू। मेरो सवारी साधन्न भाय कोले प्राय। किरन मलाई घटेकुलो चोख मा लिना हो थे। रा काम सकेव बची घर सम्मा पुरै दिने गर्द थे। मिलन मक्तान बिच-बिच मा आई रहन थे। सायद यम ले मिलन बाट नहीं तलब लेरा हैमलाई दिने गर्द थे। रेस्टुरेंट को तलब ले मलाई ठुलो आडर भरो सामीलियो। राती को खाजारा खाना सित्तेमा पाइने औनी ग्रहा खरुबाट आउने। टिप्स को कारण ले यो जागिर जीव साबित भया। गजल साथ बजे देखी शुरू भई, दस बजे तीर सकें थे। सुक्रबार औनी सनिबार भरे निके अभेर हुन थे। तलब समय में पाइन थे। समय में पाइन थे। बास्तव मां मलाई हिंदी गित गाउन र बजाउन तिती मन थे। मर्ता तो क्या नहीं करता भने जैं बाद्धे ताले मात्र सोकामगर्न परेको थे। पच्चास बंदा बड़ी हिंदी गितर को संगीत सुने र दुरुस्तई निकालन को लागी पर्याक्त समय थे। तेस माथी दिन दिने हिट भहेका तत्तेक गित सुने र नकलगर्नु ज्याव लागदो काम थे। र यो काम मा मैले अलिक लापरवाई पनी करे। यो कुरा समोह का अरलाई पनी था थियो, तर यमले यो बिशे लाई कहिले पनी उठाये ना, बरु किरन संग भने ठुलो बिबाद पर्यों। बास्तब मा किरन अत्यांत मेहनती औनी इमानदार थे। निक्के पहिली देखिने उनी रेस्टुरेंट मा कीबोड बजाओं थे। प्राय सबई चले का हिंदी गित औनी नेपाली गितर को संगित उनी रामरी बजाओं न सकते। मलाई पनी आफु जस्ते मेहनत गर्ने आग्रह बारम बार गर्द थे। तर अच्याय को समझी मैले उनको बने बिरोप्लरे। गौशला प्रहरी बिट नजी कई शू रेस्टुरेंट रामरे चल थे। यवटा कुनामा रहे कुर्सान मंचमा अगाडी पट्टी यम रकाई का बस्त थे। कीरन भने तबला बादक र मेरो बीचमा बस्त थे। किशुर कुमार, मोहमद रफी, नारेन गोपाल, जस्ता, गायक का गितर प्राय बड़ी फर्माई सुने करद थे। पप गित भने मोहमा द्रगाउं थे। यम मराल रम्मेरो अफने गित कपने डिवान बराबर आउने करद थे। गायका को स्वर ला सबैले मन प्राऊं थे। स्वर को साथ है उनको बानी रशील स्वबाब पनी पत्तेंतर आम्र थे। तबला बादक साथी सानो काठको बहता पनी रक्षी खुब खानो पर थे। उन्लाई। नियमित खाना बाहेक अरु खाना को खर्च तलब बाट काटिन थे। मर रक्षी नहाने हुना ले पुरेई तलब बज़ं थे। साथे त्याहां पाइने टिप्स पनी आम्रानी को राम्रो स्रोथिय। यसेको आडमा मैले पनी युटा मोटर साइकल कीने। आमाले खोजी देको रिन बाट कीनेको आर एक्स मोटर साइकल ले करदा मलाई अरु काम गर्ना सजीलो भाया। लागे को रिन लाई मैले पहिलो प्राथा मिक्ता देर एक एक पईशा जम्मा गर्दे नौ मैना विद्रे जुकता गरे। रेस्टूरेंट मा हरे एक किशिम अनी प्रविदी का विक्तियरो आउने गर्द थे। बिविन न स्वचाईर बिचार राखेरा आउने हरो को छुलो भेर लाग्थे त्याहा। वैटर हरुमा दे केही महिला पनी थे। कोही कोही ग्राह करू महिला वैटर संग बड़ी नई जिसकन अप्पुश्द थे। अलिक बड़ी नई भाय पची ओखल ढूंगा ती रगी एक शेरपीनी वैटर ले ग्राहाक को गाला मा दुई चरकन लगाई। तर साहुले उल्टो उनलाइने हकारे। भुली पल्ट देखी तीनी आउना छोडे। येशता थुप्रै घटना हरुले मलाई पनी रेस्टूरेंट को काम प्रती पिस्तारे बित्रिशना जागना धाले। कलाकार हरुलाई पईसामा की नेको नोकर जही गरीने ब्यवाहारले मेरो मन कुडिन थियो। जड़या हरुको आबेसलाई शिरोधार्य गरी जबर जस्ती गाउन पन्ने बाद्धे ताले स्वाभीमान मा ठेस लाग थियो। गाईकालाई पनी कोही कोही ग्रहाकले छेर छार गर्ने गर्द थे तर उनी टुलू टुलू मात्र हिरी रहन थे। सायद त्यो उनको बाद्धे ता थियो। आफुलाई सिभिल पुलिस हूँ बंदै एक जाना बेक्तिस सधे आयर किच-किच गर रहन थियो। दिन बिरायर रात्ते पिछे केही पुलिस हुरू सहीत एक जना इंस्पेक्टर त्यहां आयर बस थे। पुलिस हुरू लाई ट्रोका मा राखी उनी साहु हरुसंगे खाना खान थे र पैसा नतीरी फरकन थे। जही जगडा परदा साथ चाहीने हुनाले साहुजी उनलाई रिजावन चाहां थे। पस्चिम तिरका हट्टा कटा गुरूं जाती का एक जाना बाउंसर शुरुक्ष्याको लागी राखिये को थियो। निकेई फाई-फुई गरता पनी परेको बेला भने उनी पंचिने गर्दा थे। एक पटक दुई टेबूल बिजका ग्रहा खरूं एक आपसमा जगडा गर्न थाले। साथई आयेको योटा खेटीको कारणले शुरू भएको बिबाद बोत्तल हाना हान सम्मपुग्यो। हामी सिशा अरू छलदै स्टेज बाट और को कुना तर्फ भाग्यों। त्यहां पुग्दा मा छक्क परे किनकी शुरक्ष्याको लागी खटेको बाउन्चर त क्यो खुणा मा पहिलेने आयर लुकी शकेको रहे छुआ। फुटेको शिशा स्वात्त पेट मा गुशाई दियो भनेता खत्त में बह्याल शानी बन्दै उनी उल्टू बस्ट पखोजे। तिस्ते योटा अरको घटना पनी मा सम्झन छुआ। कि नहो एक दिन यम अनुपस्तित रहे। सट्टामा एक जाना अरको गायक लाई उनले पठायका थिये। योकुरा साउजी लाई मन परेको थिये। तर पनी उनी चुप नहीं थिये। ग्रहा खरू यम लाई नहीं खोजी रहे का थिये। करीब आठ बजे तीर निके अगलो अनी हिर्देई डरलाग दो बेक्ती रिशाउदे यम लाई खोज दे आये। यम लाई न देखे पची साउज जगडा गर्न उनले खोजे। केही बेरको बाद भी बाद पची रिशले फद फदाउदे उनी त्याहां बट निश्किये। बास्त भी कुरो बुजदामा चक्क परें बानेश्वर की एक महिलालाई यम ले प्रेमकुर प्रस्ताब रहेका रहेचन। तरह सोकुरा महिलाले आफनो प्रेमेला शुटक का भनी दीन। रिश्टोरेंट मा यम लाई खोजने केटा अरु कोही ना भैर स्वही प्रेमी पो रहेचन। यम करीब एक अप्ता सम्म रिश्टोरेंट आया। यवम रितले करीब दस महिना विदेओ आफुले हिरदा रेश्टोरेंट राम्रो चलेको जेस्तो देखेता पनी। साहु भने दिन दिने घाठा भायको गुरागर्द थे। बीचमा दुई महिना जती तलब लिने समाई पनी तलबाधी पर्यो। मिलनले तलब नदेको कारण जिला भयको यम अरुलाई बताउं थे। म भने सोजही यम संग पईशालें थे। यही बीचमा दुई साहु हरु बीच केही मनमुटाब देखा पर्यो। यवटा आयर अरको को कुरागर्धे भने अरको चाही पहिलो को कुरो कार्थे। वेटर हरुले पनी समय मा तलब पाये का थेनन। कती पएले छाडे भने कती पए चाही अजही तलब पाउने आशामा ने थे। सो अबस्था देखे पछी किरन छाडने मनस्थिति मा पुगे मपनी सुनिस्चित भविश्यतर्फ सोचना लागे। मिलन घरी घरी आयर साउ संग अभिवाद गरी रहन थे। एक दिन तर निके चरका चरकी नहीं परे। एक आपसमा आरोप प्रत्यारोप शुरू भयो। तेस पछी उनी त्याहां आये नं। यम आफेने अब सो समय को हर्ता कर्ता बने। येसे बीच साहू हरू बीच रेस्टूरेंट बेचने कुरा गाईवुई शुनीन धाले। न भन्दै एक महिना पछी सो रेस्टूरेंट बिक्री भयो। तेस पछी हामी सबाईले रेस्टूरेंट छाडे। र एक दिन टेलीफोन को बेल तीरन मनक्साल पुगेको बेलाया। प्रचंड गर्मी भायकोले कोख खाना पसलतीर छीरे। तेती कैमा परिचित जस्तो लागने एक भेक्तिले मलाय बोलाय। मा अचम्माई परे आठ बर्ष पहीले भेटे को सोब बेगती उही रेस्टूरेंट का एक साउजी कुमारदाई थी। निक्केई बेर्रमाईलो कुराकानी भयो। अन्तेमा मैले रेस्टूरेंट को कुरो को चाए। उनले टाउको मा हात राग दे लाम स्वास्तान दे भने डुबायोनी हव मलाय तक खत्तमे बनायोनी उनको आखामा पीडा जलकी रहे को थियो। झालकी रहे को तक खत्तमे थाए।